हेलो दोस्तों, Mohammad Tahir चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको गले का नाप लेके एक जो collar आता है kurta patti वाला फिक्स, क्योंकि kurta patti तो मैंने कई बार सिखाया है, लेकिन गले का नाप लेके आप किस तरीके से जो है उसे सेट करेंगे ये आपको मैं इस वीडियो में सिखाने वाला हूँ। तो ये सीखने के लिए इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें। और दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों देखिए, मैंने थोड़ा सा कपड़ा लिया है, मैं इसमें फ्रंट वाला पल्ला हटा लेता हूँ, बैक वाला पल्ले को हटा के, सॉरी बैक पल्ले को हटा लेता हूँ, फ्रंट वाला पल्ला इसको इस तरीके से रख लेता हूँ। अब देखिए आपको यहाँ पे क्या करना है ध्यान से। गले का ब्रॉड अक्सर हम यहाँ पे तीन इंच लेते हैं लेडीज़ उसमें, और यहाँ पर हम इसको तकरीबन तीन इंच इस तरीके से लेते हैं, तीन बाय तीन हो गया। तो इसको हम इस तरीके से चौक की मदद से, ये देखिए चौक नज़र आ रहा है, तो यहाँ पे ऐसे निशान लगा के, थोड़ा सा निशान मेरे से हल्का सा राउंड गलत हो गया, मैं कैंची से सही कर लेता हूँ। इस तरीके से आपको यहाँ पर ये कटिंग कर लेना है, ठीक है। ये हमने कटिंग कर लिया। अब यहाँ से हमें तकरीबन आपके ऊपर है कि आपको जो आगे की जो पट्टी है ये तावीज़ वाली ये कितनी चाहिए। लेडीज़ में हम जो अंदाजे से बनाते हैं तो हम यहाँ पे इसे कट कर लेंगे दोस्तों साढ़े नौ या दस इंच पे ये निशान लगा दिया। अब इसको हम सेंटर में ना इसकी मदद से दोस्तों कैंची की मदद से इसको कटिंग कर लेंगे इस निशान तक, ठीक है। ये मैंने कटिंग कर लिया। तो ये kurta patti तो मैंने कई बार सिखाई है बनाना, लेकिन गले का नाप लेके kurta patti मतलब गला आप पूरे राउंड में कैसे रखेंगे वो चीज़ मैं आपको इसमें सिखाने वाला हूँ। तो ध्यान से देखना और आप एक बार में समझ जाएंगे। अब देखिए दोस्तों, सबसे पहले तो गले का नाप लेने के लिए आ, मैंने तो खैर शर्ट का collar पहना तो मैं इसे खोल के थोड़ा गला ये ऐसे खोल के ना थोड़ा सा इसको ऊपर चढ़ा लेता हूँ। ये नाप लेने का तरीका है। और लेडीज़ का तो वैसे ही गला होता है तो ज़रूरत नहीं है उनकी। अब ये इंच वाली साइड देखो हम, ठीक है, इसको मैं गले को इस तरीके से रखता हूँ और इसको हम आराम से थोड़ा सा हल्का लूज़ करके दोस्तों नापेंगे, बिल्कुल फिक्स नहीं नापना, हल्का लूज़ करके इसको नापेंगे। तो देखते हैं कितना नाप आ रहा है इसका। आ, मैं इसे हल्का लूज़ करके नाप लेता हूँ। तो ये मेरा पकड़ में आ रहा है। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए मैंने जो नाप लिया वो आ रहा है सत्रह इंच का, ठीक है। अब सत्रह इंच का आपका वैन है तो आप इसे किस तरीके से दोस्तों कटिंग करेंगे तो मैं आपको पूरा डिटेल में बताने वाला हूँ। इस नाप को ध्यान रखना सत्रह इंच। तो चलिए दोस्तों अब हमें यहाँ पे क्या करना है, सबसे पहले जो हमने यहाँ पे कटिंग किया है इसके लिए हम यहाँ पे जो है एक कपड़ा लेंगे। तो मैं सबसे पहले कपड़ा लेता हूँ और आपको बताता हूँ किस तरीके से आप इसको रखेंगे। तो ये हमारे पास कपड़ा हो गया, एक कपड़े को हम हटा लेंगे यहाँ से। दोस्तों ये वाला जो कपड़ा है इसमें हमें इसको इस तरीके से रख के धागे वगैरह को पहले कटिंग कर लें। दोस्तों अंदाजे से यहाँ पर आप पहले तो लंबाई में इसको मैं तेरह इंच का निशान लगा लेता हूँ और इसको तकरीबन तीन इंच के आसपास की या ढाई इंच के आसपास की एक पट्टी को कटिंग कर लें। तो मैं यहाँ पर इसको इस तरीके से दोस्तों कटिंग कर लेता हूँ तीन इंच की।
और फिर इसको नीचे तक दोस्तों चले जाता हूँ लेके। अब यहाँ पे हमने देखिए किनारे को भी हटा दिया है, ठीक है। किनारे हटाने के बाद अब इसकी लंबाई दोस्तों तकरीबन अंदाजे से मैं यहाँ पे पंद्रह इंच कटिंग कर लेता हूँ। हमारे पास ये कपड़ा बचता है, ठीक है। इस कपड़े को हम क्या करेंगे, इसको बिल्कुल सीधा कर लेंगे, किनारे वाली साइड नहीं लेना, उसमें खिंच पड़ जाती है। इसको हम ऐसे कटिंग कर लेंगे। अब दोस्तों ये वाला जो कपड़ा इसको हम ऐसे फोल्ड करेंगे और फोल्ड करने के बाद आपको tabeez patti कितनी देनी, मैं आपको राय दूंगा एक इंच की पट्टी दें। तो इसको हम एक इंच ऐसे करके नाप लेंगे। ये एक इंच हमने नाप लिया। यहाँ पे हम पहले प्रेस को हल्का सा नोक रख के इसको ऐसे कर देंगे। ये देखिए चिपक गया। अब ऊपर वाली साइड भी हम यहाँ पर इसको एक इंच इस तरीके से नाप लेंगे। ये मैंने देखिए मेज़र कर लिया। अब इसको हम यहाँ पर प्रेस करके दबा देंगे और इस तरीके से दोस्तों हमें यहाँ पे प्रेस लगा देनी है। तो आप देख सकते हैं पट्टी एक बार में बैठ गई। अब दोस्तों हमें क्या करना है, इस पट्टी को एक बार फोल्ड और करना है, ठीक है। एक बार और फोल्ड करना है, बिल्कुल उसी के बराबर इक्वल आ जाएगी देखिए। और अब इसको दोस्तों प्रेस की मदद से फिर दोबारा से हम इसे तोड़ लेंगे, ठीक है। हल्का उन्नीस बीस हो सकता है, तो यहाँ पे आप देखेंगे थोड़ा बहुत फ़र्क पड़ा है, आप इसे बाद में प्रेस से सेट कर लें, लेकिन ये आपको करना है ऐसे। जैसे यहाँ पे एक इंच एक सूत हो रहा है, यहाँ पे थोड़ा सा बढ़ गया होगा, तो यहाँ पे हम इसको सेट कर सकते हैं। थोड़ा सा इसको ऐसे उंगली करके ना इसको सेट कर लेंगे। जितनी आपको पट्टी चाहिए याद रखें उतनी ही आप इसको तोड़ें, प्रेस की मदद से बहुत आराम से टूट जाएगी। और ये चीज़ें होती हैं आदत के ऊपर कि आप इसे कितना बना रहे हैं, जितना ज़्यादा से ज़्यादा बनाएंगे फिनिशिंग आपके हाथ में आती जाएगी। अब दोस्तों जितनी आपकी ये पट्टी है, ठीक है, उससे आधा इंच एक्स्ट्रा लेके आपको यहाँ पर इसे कटिंग कर लेना है इस तरीके से। अब ये कटिंग कर लिया, इस पट्टी को हम अलग रखेंगे। अब जो हमने यहाँ पे तीन इंच, ये तीन इंच चौड़ी पट्टी कटिंग करी थी, इसका क्या करेंगे दोस्तों, हम फ्रंट वाला पल्ला लेंगे। देखिए ये हमारा फ्रंट वाला पल्ला है और ये हमारी बैक साइड है। हम इसको ऐसे रखेंगे। इसको ऐसे रखने का दोस्तों ये चीज़ मैं सिखा चुका हूँ, मैं फिर भी आपको ये वीडियो में पूरा दिखा रहा हूँ। और मेन जो यहाँ पे मैं आपको सिखा रहा हूँ ना, गले का नाप लेके collar आप राउंड कैसे रखेंगे पूरा वो दिखा रहा हूँ। अब ये निशान हम यहाँ पे ध्यान देख दीजिए, ये मैंने कट यहाँ पे लगाया हुआ है। आपको यहाँ पे क्या करना है, ये जो पट्टी हमारी थी ना, इस साइड में आपको हल्का सा ऊपर रख के एक सूत ऊपर रखना है ताकि अंदर पट्टी पलट सके। इसको एक बराबर ऐसे रखना है। और अब दोस्तों यहाँ पे जो सिलाई लगेगी, जितनी आपकी चौड़ी पट्टी होगी उसके हाफ आपको देख लेना इस तरीके से, जितना आपका हाफ होगा उतने हाफ निशान से आपको यहाँ पे इस तरीके से दोस्तों सिलाई लगा के पूरा ऊपर उतार लेना है। तो चलिए मशीन पे आपको ये सिलाई लगा के हम दिखाते हैं कि किस तरीके से ये सिलाई लगेगी। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे बिल्कुल बारीकी से देखिए, क्योंकि ये ना बहुत फिनिशिंग वाली चीज़ें होती हैं। यहाँ पे हमने बिल्कुल एक सूत ऊपर करके पट्टी को इसको देखिए उसी मार्जिन से बिल्कुल मामूली हल्का सा पक्का करूँगा बस मैं इसको, और एक बराबर इसको ऐसे पकड़ के सिलाई लगाएंगे, ठीक है।
और इसको हम यहाँ पे धागे को कर लेंगे दोस्तों कटिंग। अब कटिंग करने के बाद दोस्तों इसको हम ऐसे करेंगे, हल्का हल्का यहाँ पे नाखून लगा लेंगे। अब नाखून लगाने के बाद दोस्तों यहाँ पे हम इसे इस तरीके से अंदर फोल्ड करेंगे और फोल्ड करने के बाद तकरीबन आपको पट्टी जितनी दिखानी हो, मैं यहाँ पे जो पट्टी ले रहा हूँ दोस्तों वो तकरीबन एक इंच से एक सूत कम ले रहा हूँ और बाकी आधा इंच हमारी किनारी नज़र आएगी। अगर आपको किनारी ज़्यादा इस तरीके की एक्स्ट्रा मतलब लगे आपको ये किनारी थोड़ी ज़्यादा हो रही है तो आप इसे ढाई इंच की पट्टी कटिंग कर लें। अब यहाँ पे इसको देखिए ऐसे फोल्ड करके पहले यहाँ पे एक सिलाई लगाएं ऐसे, फिर इसको ऐसे घुमा लें और अब जो पट्टी है दोस्तों बिल्कुल इक्वल इसको इस तरीके से करके, ठीक है, ये देखिए ऐसे करके अब यहाँ पे हम सिलाई लगाएंगे और यहाँ पे इसको उतार देंगे, ठीक है। फिर दोस्तों यहाँ पर हम एक सिलाई और लगाएंगे और अब इसको भी हम एक पैर की सिलाई लगाते हुए इस तरीके से यहाँ पे हम इसे उतार देंगे। दोस्तों उतारने के बाद हम तकरीबन इसको अभी इतना कटिंग करेंगे एक पैर ऊपर से, और यहाँ पे जो धागे हैं ना हम इसको यहाँ पे कटिंग कर लेंगे। ध्यान से देखें। अब जो हम नीचे की साइड में आपको दिखाते हैं दोस्तों, ये थोड़ा कपड़ा एक्स्ट्रा मैं लेता हूँ लेकिन ये हल्का सा ज़्यादा है, आप इसको पौने तीन कर लीजिए, जो मैंने चौड़ाई तीन इंच की कटिंग की थी, ठीक है। अगर आपको पतली थोड़ी पतली रखनी है तो आप इसको ढाई इंच कर सकते हैं। ये मैंने इसलिए करा है क्योंकि यहाँ पे हाई बनती है हुक लगाने के लिए, तो कपड़े में मजबूती रहती है, इसलिए मैंने थोड़ा चौड़ा लिया है इसको। अब दोस्तों ध्यान से देखना, ये एक साइड में तो हमने पट्टी यहाँ पे लगा दी फिनिशिंग के साथ, अभी प्रेस से हम इसे फिनिशिंग करेंगे। अब दूसरी तरफ में हमारा जो ये वाली साइड है, तो यहाँ पे जो हमने पट्टी इस तरीके की ये प्रेस लगा के तैयार करी थी, तो सबसे पहले हम यहाँ पर इसकी किनारी पे यहाँ पर ना हम सिलाई लगाएंगे एक इस तरीके से, इस तरीके से सिलाई लगानी है और खड़ी पट्टी लेनी है आपको, आड़ी पट्टी ना लें। अगर आड़ी पट्टी आप लेते हो तो यहाँ पे दोस्तों जब आप इसे सिलाई लगाओगे ना तो ये पट्टी आपकी कम ज़्यादा हो सकती है, फिनिशिंग नहीं आएगी। अब दोस्तों इसको आपको ऐसे रखना है, ये पट्टी देखिए ये सीधी साइड है आपके यहाँ पे राइट हैंड पे तो ये पट्टी लगे, इस साइड में हमें ये वाला इसको ऐसे उठाना है, ठीक है। ऐसे उठाकर इसको अंदाजे से तकरीबन आधा इंच छोड़ के ऐसे रखना है और यहाँ पर भी दोस्तों आपको नाप ले लेना है। ये तकरीबन आपका नाप यहाँ पे आ रहा है, मैं यहाँ निशान लगा लेता हूँ। अब दोस्तों जो निशान हमने लगाया, आपको क्या करना है, इसको ऐसे करके इसको ऐसे कटिंग करना है और इसको नीचे तक ना दोस्तों ये फालतू कपड़ा जितना भी इसको कटिंग कर लेना है, क्योंकि ये छुप जाएगा, तो हम इसको कटिंग कर लेते हैं।
कटिंग करने के बाद आपका ये हिस्सा बचेगा, इसको ऐसे करना है। अब दोस्तों देखिए जितनी पट्टी आपकी दिख रही है ना, इससे आपको एक सूत अंदर सिलाई लगानी है। सिलाई कैसे लगेगी वो आपको दिखाते हैं। पहले ये देखिए इसमें भी आपको एक सूत ऊपर यहाँ से इसको इस तरीके से रखना है कपड़े को। कपड़ा रखा कैसे जाएगा ध्यान से देख लें एक बार आप। ये हमारी सीधी साइड है, ये जो पट्टी है हमारी, ये पट्टी आपकी इस तरीके से आएगी। तो ये जो कपड़ा है ना आपका, इस कपड़े को हम इसको ऐसे पकड़ लेंगे। कपड़ा तो हमारा नीचे की तरफ से ऐसे लगेगा, लेकिन जो अब कपड़ा लगेगा तो इसको आप देखें ध्यान से, ये जो आपकी पट्टी है ना, इससे तकरीबन एक सूत ऊपर करके आपको इस पट्टी को एक बराबर रखना है, ठीक है। और मार्जिन आपको उतना ही लेना है जो आपको अभी समझाया था मैंने, जो मार्जिन दिख रहा था उससे एक सूत अंदर की तरफ, जिससे कि फिनिशिंग आ जाए। तो ये देखिए आपको इस तरीके से सिलाई लगानी है। और जो हमने एक सूत आपको बोला था ना, यहाँ तक सिलाई लगाते हुए हल्का सा मामूली सा पक्का करके इसको हटा देना है। और यहाँ दोस्तों हम इसको धागे को कटिंग कर लेंगे और फिर इसको ऐसे करके दोस्तों बैक साइड से ना, ये वाली साइड में सारा मार्जिन आपका पट्टी की तरफ करके नाखून लगाएंगे ऐसे। तो दोस्तों ये देखिए हमने यहाँ पे नाखून लगा दिया। अब इसको हम ऐसे फोल्ड करेंगे तो जो सिलाई हमने लगाई थी ना, आधा इंच एक सूत अंदर लगाने का फ़ायदा ये है कि अब ये सिलाई हमारी नज़र नहीं आएगी और हम फिनिशिंग से tabeez patti बना सकते हैं। तो अब इसको हम एक बराबर ऐसे करके दोस्तों हम सिलाई लगाएंगे। ये मैंने कपड़े का तोड़ा है, आप इसमें पेस्टिंग वगैरह भी लगा सकते हो ज़्यादा फिनिशिंग के लिए। और इसको एक बराबर ऐसे फोल्ड करके दोस्तों इस पर सिलाई लगाएं। अब ये सिलाई कहाँ तक लगेगी ये भी चीज़ आपको नोट करनी है। जो सिलाई हमने ये कट, जो आपका ये वाला कट है ना, इससे तकरीबन आपको आधा इंच ऊपर यहाँ पे सिलाई को रोक लेना है और ये तावीज़ को अभी नीचे की तरफ रखना है। तो देखिए मैं इसको सिलाई लगाते हुए, ये देखिए निशान है, इस निशान पे मैं अपने अंगूठ इस तरीके से नाखून रख लेता हूँ और यहीं पे लाके दोस्तों मैं देखिए रोक दूंगा मशीन। ये देखिए मैंने यहाँ पे लाके रोक दी। अब मशीन को मैं ऐसे घुमाऊँगा, बूट को उठा के, बूट मैंने अपने घुटने से उठा रखा, नहीं तो अपने इस हाथ से बूट को उठा लें अगर आपकी मशीन में बूट नहीं, मतलब घुटना नहीं है। अब इसको ना आपको बिल्कुल यहाँ पे देखिए झोल नहीं पड़नी चाहिए, बिल्कुल इक्वल एक बराबर रख के, ठीक है। ये आपको इस तरीके से सेट कर लेना है, क्योंकि ये सेट नहीं करेंगे और झोल पड़ेगी तो यहाँ पे सारी फिनिशिंग समझ लो आपकी ख़राब हो जाएगी। एक आपको यहाँ पे एक करीब ये देखना है, आपका ये ऊपर नीचे ऐसे नहीं होना चाहिए, आपका ये ऐसे नहीं होना चाहिए। देखिए ऐसे बिल्कुल इक्वल रहे। इक्वल रखने के बाद आप इसको ऐसे करेंगे और ये पट्टी को आप जब इस तरीके से करेंगे तो यहाँ पे आप देखेंगे ये आपका जो हाला है बिल्कुल इक्वल बढ़िया फिनिशिंग के साथ बैठेगा। तो इसको एक बराबर ऐसे सेट करके आपको चेक कर लेना। अब देखिए बिल्कुल इक्वल आपको बैठता हुआ ही नज़र आता होगा। जब आप देखेंगे बिल्कुल एक ची-, एक चीज़ ओके है, तब आपको ये वाली सिलाई इस तरीके से लगा देनी है।
ये सिलाई लगाने के बाद अब दोस्तों यहाँ पे आपको tabeez patti बनानी है या सीधा रखना है वो आप देख लें। tabeez patti मैंने बन, बनाई हुई है तो हम यहाँ पे सीधा रख लेते हैं, वरना वीडियो ज़्यादा बड़ी हो जाएगी। तो डेढ़ इंच की हम रखेंगे तो हम यहाँ पर इसको आधा इंच इस तरीके से एक्स्ट्रा कटिंग कर लेंगे। और अब इसको मैं दोस्तों ऐसे फोल्ड कर लेता हूँ। अगर आपकी tabeez patti बनेगी तो भी आपकी नोक बिल्कुल सेंटर में आ जाएगी। तो जैसे आपको बताया बिल्कुल इस तरीके से दोस्तों आप इसे बना सकते हैं। अब देखिए यहाँ सीधी भी कई लोग बनाते हैं। अब इसको ऐसे घुमा लें और ऐसे घुमाने के बाद दोस्तों अब इसको इस तरीके से सिलाई लगा लेंगे। फिर इसको ऐसे घुमाएं, फिर दोस्तों आप देखेंगे ये आप सिलाई लगाते हुए ऊपर आएंगे, फिर इसको हम ऐसे घुमाएंगे एक बार और, और अब ये सिलाई एक बार आपको यहाँ पे और इसी सिलाई पे लानी है, हल्की पक्की करनी है। अब इसको हम उतार देते हैं और अब मैं आपको काउंटर पे चल के एक बार इसे सेट करने का तरीका बताता हूँ। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर तो मैंने इस तरीके से सीधा कट लगा दिया। आप यहाँ पे नोक वाली tabeez patti भी बना सकते हैं। और आप देखें कितनी फिनिशिंग के साथ दोस्तों ये पट्टी लग चुकी है। अभी ये आपको मैं दिखाता हूँ उल्टी साइड से। तो ये देखिए बैक साइड से दोस्तों इस तरीके से दोस्तों आपका यहाँ पे ये आपका कपड़ा इतना दब जाएगा फिनिशिंग के साथ और ये बिल्कुल ओके बैठा है। और ये किनारी मैंने आपको बोला था ना, अगर आपको ज़्यादा लगती है तो आप इसको ढाई इंच कटिंग कर सकते हैं। और फिर उसके बाद दोस्तों ये प्रेस हम इसके ऊपर लगाएंगे। याद रखें tabeez patti जब बनाएंगे तो प्रेस का यूज़ ज़रूर करें, इससे क्या होगा आपके ना tabeez patti में फिनिशिंग आ जाएगी और आपकी ये चीज़ बहुत फिनिशिंग के साथ बनेगी। और ये जो कपड़ा है ना मेरा, ये लीजी बीजी कपड़ा है, कॉटन कपड़ा नहीं है। तो आप देखें लीजी बीजी में भी कितनी प्यारी यहाँ पे tabeez patti बन के आई है, वो भी कपड़े के अंदर। अब इसे हम एक बराबर देखिए ऐसे रखेंगे। अब दोस्तों इसके ऊपर प्रेस लगाएंगे। अभी तो बैक साइड से लगाई थी, ऊपर प्रेस लगा देंगे। प्रेस लगाने के बाद अब दोस्तों यहाँ पर हम इसको इस तरीके से रखेंगे ऐसे, क्योंकि अब मैं इसका हाला कटिंग करूँगा तो ध्यान से देखें ये सिलाई आपकी इस तरीके से सिलाई के अंदर छुप जानी चाहिए। अब जो हाला कटिंग करूँगा ना दोस्तों, ये आपका गोलाई में कटिंग होगा ऐसे। और ये देखिए यहाँ पर अब मैं इसको हटा देता हूँ। ये देखिए इस तरीके से दोस्तों आपका हाला कटिंग हो जाएगा फिनिशिंग के साथ। अब हमें यहाँ पे क्या करना है, सबसे पहले दोस्तों ये जो बैक वाला पल्ला है ना, इसको हटा लेते हैं। ये बैक पल्ले को हम ऐसे ओपन करेंगे, ये सीधी साइड है, ठीक है। इस पे हम इस तरीके से दोस्तों कंधी को रखेंगे। ये जो कट है ना, इस कट से कट ऐसे मिला के रखना है और इधर वाली कंधी को हम इसके बराबर ऐसे रखेंगे, ठीक है। और इसमें हम देखिए पास से दिखाता हूँ मैं आपको, यहाँ पे सिलाई स्टार्ट करनी है और यहाँ पे पक्का करना है आधा इंच के मार्जिन से।
और फिर ऐसे सिलाई लगाते हुए यहाँ पे पक्का करके, यहाँ पक्का करके उतार देना है। कंधी को दोस्तों दो सिलाई लगा के हम बिल्कुल पक्का कर लेंगे। फिर मैं आपको इस कंधी को सेट करने का तरीका भी बताता हूँ। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर ये हमने tabeez patti लगाने का यहाँ पे कंधी को जोड़ दिया। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, ध्यान से देखना, ये हमने जो पक्का करा है ना और आधा इंच की जो सिलाई लगी, इसको हम यहाँ से थोड़ा तिरछा कटिंग करेंगे और इसको हम बिल्कुल इस तरीके से दोस्तों जो आधा इंच का फालतू मार्जिन है इसको हम हटा देंगे और यहाँ से भी हम इसे तिरछा कटिंग कर लेंगे। अब दोस्तों आपको एक चीज़ का ध्यान देना है, हमने जो collar नापा, मैंने अपना गला नापा था सत्रह इंच का और मुझे यहाँ पे सत्रह इंच का जो collar आप मैंने वैन नापा है, तो यहाँ पे देखिए एक के ऊपर ये वैन इस तरीके से चढ़ रहा है, तो हम यहाँ पे एक इंच से बढ़ा लेंगे। सत्रह है तो हम अठारह इंच का हाफ वैन कटिंग करेंगे। तो अब हम नापते हैं इसका हाला, क्या ये अठारह इंच का बैठ रहा है, ये चीज़ हमें देखनी है। तो अब इससे हम इक्वल इस तरीके से रखेंगे, देखिए ये हमने रख लिया। अब इसको हम हाफ इसको इस तरीके से नापेंगे, ठीक है। तो दोस्तों ये नापने के बाद आप देखेंगे हमें यहाँ पे चाहिए था अठारह इंच का, तो यहाँ पे दोस्तों हमारा कितना आ रहा है, पौने नौ इंच आ रहा है। अठारह में अभी हमारा एक पैर कम है, तो हम क्या करेंगे, देखिए इसको हम एक बराबर ऐसे मिला के रखेंगे। देखिए इसको एक बराबर ऐसे मिला के रखेंगे, सिर्फ बैक साइड से हम हल्का सा माइनर सा एक पैर इस तरीके से गोलाई में कटिंग करते हुए यहाँ पे मिला देंगे, ठीक है। अब इसको हम दोबारा से मेज़र कर लेते हैं, ये चीज़ का आपको ख़ास तौर पे ध्यान रखना है। ऐसे करके अब इसको दोबारा से नाप लेते हैं। तो दोस्तों आप यहाँ पे देखेंगे हमने 18 यहाँ पे नापा था और 18 हमारा हाला आ रहा है, हल्का सा छोटा और है तो हम इसको हल्का सा दोस्तों और छाट लेंगे, बिल्कुल ओके आ जाएगा। देखिए और अब इसके सेंटर में हम लगा लेंगे कट। दोस्तों कट बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो ये देखिए हमने इसको इस तरीके से हमारा हाला कटिंग हो चुका है, हमने कट यहाँ पे लगा दिया है, ठीक है। आप कट देख सकते हैं, कट पे मैं निशान बना लेता हूँ ब्लू चौक का इस तरीके से, इधर भी और बैक साइड में भी। अब दोस्तों मैं इसको हटा देता हूँ। अब अब आता है हमारा मेन काम। tabeez patti तो मैंने बहुत वीडियो में बताया था, फिर भी मैंने इसमें आपको सिखा दिया। अब जो हमने इस तरीके की देखिए पेपर पेस्टिंग लेनी है या छब्बीस छियासठ जो भी आप पेस्टिंग लगाना चाहते हैं, इसको पहले तो मैं हल्की सी इस तरीके से चिपका लेता हूँ, जिससे कि अच्छी तरीके से मैं हाफ वैन को कटिंग कर पाऊँ। तो मैं इसको हल्का सा इस तरीके से चिपका लेता हूँ। अब ध्यान से देखें दोस्तों, इसको ना बिल्कुल आराम से ऐसे कटिंग करते हुए अब मैं इसको हल्का हल्का राउंड दे रहा हूँ, बस ज़्यादा राउंड नहीं देना, इतना सा राउंड देना है, ठीक है। इतना सा राउंड देने के बाद अब हमारा जो वैन था सत्रह हमने नापा था, हमें अठारह कटिंग करना है। अठारह का हाफ हो गया दोस्तों नौ इंच, तो हमें इंची टेप को ऐसे रखना है और इसको ऐसे नापते हुए, ठीक है, नौ इंच जहाँ पर आएगा इस जगह पे हमें पेन का निशान लगा देना है, ठीक है। ये नौ इंच हमारा ये निशान हो गया। अब दोस्तों यहाँ पे आपको जितना चौड़ाई में हाफ वैन चाहिए इसको इस तरीके से निशान लगा ले। मैं यहाँ पे सवा इंच का लगाता हूँ, तो मैं सवा इंच चौड़ा इस तरीके से दोस्तों पेन का निशान लगा लेता हूँ।
तो ये देखिए दोस्तों मैं सवा सवा इंच का लगा दिया। अब ये देखिए पेस्टिंग ना आपकी ऊपर नीचे हिल रही है, तो इसे रोकने के लिए हम यहाँ पे पहले स्टेपलर कर लेते हैं, फिर आपको कटिंग करके दिखाते हैं। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे मैंने अब गोलाई दे दी। अगर आपको सीधा collar चाहिए तो आप सीधा यहाँ पे निशान लगा सकते हो। अब इसी गोलाई पे दोस्तों मैं कटिंग करते हुए पेन के निशान पे दोस्तों इसे फिनिशिंग से कटिंग कर लेता हूँ और स्टेपलर छुटा के दोस्तों इसे प्रेस से चिपका लेता हूँ। तो ये देखिए दोस्तों हमने यहाँ पे इसे इस तरीके से कपड़े पे चिपका दिया। अब इसको हम ऐसे फोल्ड करेंगे और फोल्ड करने के बाद हम यहाँ पे जो एक बिल्कुल किनारे पे सिलाई लगा के इस कपड़े को फिनिशिंग से फोल्ड कर लेते हैं। देखिए इस तरीके से करना है। बस आपको पेस्टिंग के बराबर इसको ऐसे कपड़े को फोल्ड करते हुए इस पर किनारे पे सिलाई लगा लेनी है और जो भी फालतू कपड़ा होगा उसको हमें कटिंग कर लेना है। तो देखिए दोस्तों हमने यहाँ पे सिलाई लगा दी, फालतू कपड़े को कटिंग कर दिया सिर्फ एक पैर छोड़ के। अब एक कपड़ा नीचे और रखेंगे, उसके ऊपर इस हाफ वैन को रखेंगे इस तरीके से, देखिए बिल्कुल इक्वल। अब दोस्तों इसको ऐसे रख के ना अब लगाएंगे हम यहाँ पे सिलाई। तो देखिए हम इसको ऐसे करके ना यहाँ पे सिलाई लगाएंगे, पेस्टिंग से थोड़ी हटाकर, बिल्कुल जड़ में नहीं लगानी, थोड़ी हटा के हल्के से लगाएंगे इस तरीके से। और यहाँ पे लाके दोस्तों इसको इस तरीके से उतार देंगे। उतारने के बाद अब आपको यहाँ पे क्या करना है दोस्तों, ये देखिए बिल्कुल इक्वल हो गई। अब यहाँ से तकरीबन एक पैर आपको इस तरीके से एक पैर ऐसे लेना है और बिल्कुल गोलाई में दोस्तों आपको ये पूरे वैन को कटिंग करते हुए नीचे की तरफ से भी एक पैर इसको कटिंग कर लेना है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे मैंने इक्वल एक पैर कटिंग करते हुए अब नीचे की तरफ से भी हमने एक पैर इस तरीके से कटिंग कर लिया। अब इसको हम एक बराबर ऐसे मिलाएंगे और इसके भी सेंटर में दोस्तों हमें कट लगाना है, जैसे मैंने उसके हाले में कट लगाया था। अब इसको हमें अभी इस तरीके से रखना है, ठीक है। ये देखिए मेरे को इस तरीके से रखना है। अब मैं अपना यहाँ पे देखिए जो मैंने tabeez patti बनाई थी इसको लेना है और देखिए कंधी जुड़ी है तो हमें बैक साइड से, याद रखें बैक साइड से इसको अब ऐसे दोस्तों रखना है। अब हमें क्या करना है दोस्तों, ये जो आपकी वैन पट्टी है इसको ऐसे रख के ये वाली जो साइड है ना ध्यान से देखें, राइट हैंड से आपको ऐसे रखना है और लेफ्ट हैंड वाली साइड से इसको ऐसे करना होगा। यहाँ से हम अपनी ता, ता, इसको tabeez patti के पास से एक पैर यहाँ पे निकाल देना है, जितना हमने मार्जिन यहाँ छोड़ा था उतना निकालने के बाद अब यहाँ पे दोस्तों हम यहाँ पे सिलाई लगाएंगे। सिलाई भी आपको उतनी लगानी है जितना मार्जिन आपने कटिंग किया था, ठीक है। इस चीज़ का खास तौर पे ध्यान रखें, एक बराबर ऐसे लगाना है और एक बराबर दोस्तों अब हाले से हाला मिलाते हुए इसको सिलाई लगानी है बिल्कुल उसी मार्जिन से। थोड़ी सिलाई लगाने के बाद आपको अंदाज़ा लेना है, जायज़ा लेना है क्या हम जो वैन लगा रहे हैं वो बिल्कुल इक्वल आएगा या नहीं। तो देखिए बिल्कुल इक्वल आ रहा है कट से कट, तो अभी हमें बिल्कुल कोई भी चीज़ खींचने की ज़रूरत नहीं है, बस इसको आराम से हाले से हाला मिलाते हुए सिलाई लगानी है।
और इसको जो कंधी है हमारी, इस कंधी को ऐसे करके ना हल्का नाखून लगा लें और इसको सिलाई लगाते हुए इस सिलाई पे ला के रोकना है। पहले ये रोक देंगे, फिर इसको हम ऐसे करेंगे। अब दोस्तों ये वाली जो साइड है इस पे भी हमें थोड़ी थोड़ी सिलाई लगानी है। और ये देखिए हमारी कंधी जो है बहुत ही फिनिशिंग के साथ दोस्तों कट से कट हमारा मिल के आ जाएगा। आप सेंटर का कट देख सकते हैं और ये हमारा वैन का कट ये मिल के आ गया। और यहाँ पे इस तरीके से हम हाफ वैन को इस तरीके से चढ़ा लेंगे। तो जैसे हमने यहाँ पे देखिए मार्जिन छोड़ा है ना एक पैर का, बिल्कुल सेम अब हम यहाँ से इस हाफ वैन को भी सिलाई लगाते हुए इस साइड में भी हमें उतना ही कपड़ा छोड़ना है और इसी तरीके से दोस्तों हमें लगा देना है। इस कंधे को हम बैक साइड में रखेंगे। तो चलिए इधर वाले वैन को हम सेम उसी तरीके से जोड़ लेते हैं। तो देखिए दोस्तों हमने यहाँ पर उतना ही मार्जिन से यहाँ पे निकाल दिया जितना हमने छोड़ा था। अब इसको हमें क्या करना है, पूरी सिलाई को चेक करना है कहीं पे कपड़ा हमारा ज़्यादा नहीं दबा, फिनिशिंग से लगी या नहीं। तो देखिए बिल्कुल ओके फिनिशिंग से लगी है। अब हम जहाँ पे इसे उतारेंगे सबसे पहले हम उसे इस तरीके से रखेंगे। अब देखिए दोस्तों मेन चीज़ यहाँ पर होता है, अगर आपने इसे थोड़ा ऊपर रख के सिलाई लगाई तो आपकी फिनिशिंग नहीं आएगी। आपको ये हल्का सा हल्का सा नीचे इस तरीके से करके रखना है। और अब दोस्तों एक सिलाई लगाएंगे यहाँ से थोड़ी पीछे से, और उसके बाद दोस्तों अब इसे गोलाई में हम घुमाएंगे इस तरीके से, और बिल्कुल पट्टी के बराबर ला के हल्का इसे पक्का करके दोस्तों इसे उतार देंगे। देखें, और अब इसको हम इस तरीके से जब अंदर बाहर की तरफ फोल्ड करेंगे तो आप देखेंगे कि ये पट्टी हमारी फिनिशिंग के साथ दोस्तों यहाँ पे लग जाएगी। आप देखें किसी भी तरीके का कोई धागा आपको नज़र नहीं आएगा। सेम आपको इस साइड से एक बराबर ऐसे ही रखना है और यहाँ से भी दोस्तों सिलाई मिला के यहाँ पर उतार देना है। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर भी हमने सिलाई लगा के इसको इस तरीके से पलट लिया। अब हमें क्या करना है, देखिए इसको हम एक बराबर ऐसे फोल्ड करके ये देखिए ऐसे सेट कर लिया हमने। अब ये वाली जो साइड है इसको तकरीबन ऐसे सेट करके यहाँ से दोस्तों हम सिलाई लगाना स्टार्ट करेंगे वैन की। तो देखिए मैं यहाँ पे थोड़ी सिलाई लगाता हूँ। अब इसको पूरी सिलाई आपको मैं दिखाऊंगा बिना स्किप किए, आप ध्यान से देखें कैसे सिलाई लगाते हैं फिनिशिंग में। इसको एक बराबर ऐसे रखना है और यहाँ पे सिलाई लगानी है। थोड़ी पास से दिखाऊँ तो इसको इस तरीके से रखते हुए दोस्तों अब यहाँ पे सिलाई लगानी है। आराम से देखें हम, ये देखें। और अगर आपको दिक्कत हो रही है तो आप यहाँ पे नाखून भी पहले पहले लगा सकते हैं जिससे कि आपका मार्जिन बैठ जाएगा। तो ये सारी चीज़ें दोस्तों प्रैक्टिस के ऊपर होती हैं। अब यहाँ पर आपका हाला है तो आप पहले इसको आराम से दोस्तों इस जगह पर हाले पे फिनिशिंग से इसको बिठा लो, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों इस पर हम सिलाई लगा देंगे। देखिए किसी भी तरीके की कोई परेशानी नहीं होगी और एकदम फिनिशिंग के साथ आपका ये जो हाफ वैन है इस तरीके से kurta patti में लग जाएगा।
ये देखें दोस्तों, अब यहाँ पे जो है थोड़ा सा यहाँ पे आपको लग रहा है मार्जिन निकल रहा है, तो आप किसी की मदद से देखिए, मैं पेंचकस है मेरे पास, मैं इसी की मदद से एक पेंच था आपको अंदर करके दिखाता हूँ मार्जिन। और अब इसको हम ऐसे घुमाएंगे एक बराबर सेट करते हुए दोस्तों, यहाँ इसको सिलाई लगाते हुए इसको घुमाएंगे, ठीक है। अब इसको हम एक बराबर ऐसे घुमा के सारा कपड़ा इधर रख लेंगे। अब यहाँ से देखिए दोस्तों, इस तरीके से हम सिलाई लगाएंगे। ये देखें आप। अब दोस्तों इस साइड में आने से पहले धागे को ज़रूर कटिंग कर लें, क्योंकि धागा ना आधे से ज़्यादा फिनिशिंग ख़राब कर देता है। अब इसको सेट करके पूरा बढ़िया तरीके से बिठा बिठा कर, ये देखिए धागे वगैरह आपके दिक्कत ना दें, सब कुछ सेट करके अब आपको यहाँ पे सिलाई लगानी है। और इसको इसी तरीके से दोस्तों घुमाते हुए यहाँ पे लाके दोस्तों उतार देंगे। फिर इस उतारना नहीं है, यहाँ पे सुई अंदर रखनी है। अब सिलाई लगाएंगे, जहाँ से सिलाई स्टार्ट करी थी तकरीबन उसे डेढ़ इंच तक आगे सिलाई लगाते हुए आना है आपको, और बिना पक्का किए आप इसको ऐसे करके दोस्तों धागे को कर लेंगे कटिंग। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए हमारी हाँ पूरी वैन लग चुकी है। अब मैं आपको सीधा करके इसकी लुक दिखा देता हूँ। तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर आप वैन देख सकते हैं, हमने यहाँ पे लगा दिया। अभी हमने एक इंच बड़ा वैन इसलिए काटा था अपना गला नाप के, क्योंकि ये देखिए इसके ऊपर इस तरीके से दोस्तों ये वैन चढ़ जाएगा, तो हम यहाँ पे एक इंच बड़ा काटेंगे, ये पट्टी है ना इसलिए। और आप देखें ये बैक साइड से दोस्तों आपका इस तरीके से फिनिशिंग में बैठा हुआ है। तो आप इसी तरीके से दोस्तों बनाएं। जब आप इसे हुक लगा लेंगे तो जब कोने का हुक जो लगाएगा तो उसका गला बिल्कुल फिक्स बैठा होगा। तो आप यहाँ पे tabeez patti भी मैंने आपको बना के दिखा दी, जैसे मैंने काफ़ी वीडियो में बताया है, और इसे मैंने आपको वैन नापने के बाद गला आपको बताया कि किस तरीके से आप इसे कटिंग करेंगे और किस तरीके से फिनिशिंग में लगाएंगे। तो अब ये प्रेस नहीं लगा, सिर्फ ये इस तरीके से एक डेमो पीस कटिंग करके दोस्तों मैंने आपको सिखाया है। तो आपको वीडियो कैसे लगी कमेंट्स करके जरूर बताएं। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you for watching.